Hi, I am Sushmita Banerjee. अभी फरवरी है, प्यार का महीना चल रहा है और अगर मैं इसके ऊपर video ना बनाऊं तो आप लोगों के लिए नाइंसाफ़ी होगा। तो आज का हमारा टॉपिक है love triangle. तो इसमें बहुत तरीके के सिचुएशन हो सकते हैं, तो मैं हर तरीके के लिए ही सजेशन दूंगी। तो video बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। और दोस्तों, उससे पहले मैं पिछले video के बारे में बता देती हूँ। उसमें मैंने बताया था कि वो कौन सी तीन चीज़ें हैं जो आपको रोज़ करना चाहिए। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो जल्दी से जाके देख के आना। तो चलिए फटाफट आज का video स्टार्ट करते हैं। Number one, identify the triangle. किसी भी सिचुएशन के बारे में बात करने से पहले आपको ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि love triangle किस किस के बीच में है। हो सकता है कि आप दो लड़के या लड़कियों को प्यार करते हो, या फिर आप जिसे प्यार करते हो वो आपके और किसी दूसरे के बीच कंफ्यूज्ड हो। तो सबसे पहले आपका काम है आपके love triangle को आइडेंटिफाई करना। Number two, if you love two persons. अगर love triangle के सेंटर में आप हो और आपको दो लड़के या लड़कियों से प्यार हो तो फिर आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि आप अपनी ज़िंदगी किसके साथ बिताना चाहते हो। But if you are confused तो फिर ये प्यार नहीं है, ये बस आपका उनके साथ अटैचमेंट है। क्योंकि लव में लोगों के बीच कोई कंफ्यूजन नहीं होती, वहाँ पे हम क्लियर होते हैं कि हमें कौन चाहिए। तो अगर लव है तो आप चूज़ कर ही लेंगे, और अगर नहीं कर पा रहे हो तो समझ जाना ये अटैचमेंट है। Number three, if you are the third person. हो सकता है कि आप जिसे पसंद करते हो वो आपके और किसी और के बीच कंफ्यूज्ड हो, तो फिर आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इस triangle में थर्ड पर्सन कौन है। क्या कोई आप दोनों के बीच आ रहा है या कहीं आप ही दोनों के बीच तो नहीं आ रहे हो। आपको देखना होगा कि आपका प्यार किसको ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहा है। अगर उस दूसरे इंसान को ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रहा है, मतलब कि आप थर्ड पर्सन हो, and you should back off. हाँ, पता है आप बहुत प्यार करते हो, पर आपका यहाँ पे इम्पोर्टेंस नहीं है, वो आपको नहीं प्यार करता है। कोई और भी होगा जो आपको इससे कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंस देगा। So dear, back off.
Number four, if third person is entering between you. अगर आपका बंदा आपको ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस देता है और कोई और ज़बरदस्ती से आपके बीच घुसे ही जा रहा है तो आपको उससे बात करनी चाहिए और समझाना चाहिए कि आप दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो और उसे इस थर्ड पर्सन से कहीं ज़्यादा मिल सकता है अगर वो आप दोनों को छोड़ के कहीं और चले जाए। और अगर आपका बंदा भी उसे इम्पोर्टेंस दे रहा है, आपसे कम दे रहा है लेकिन दे रहा है, तो फिर उसको बोलो दोनों के बीच किसी एक को चूज करने के लिए। Number five, if there's no solution. अगर फिर भी इस triangle का सोल्यूशन नहीं हो रहा है, आपका बंदा या बंदी डिसाइड नहीं कर पा रहा है या कर पा रही है, तो फिर इस नो सोल्यूशन में भी एक सोल्यूशन ज़रूर है। You need to get out of this triangle, क्योंकि वो इंसान जिसे आप प्यार करते हो, सब कुछ मानते हो, वो आपके साथ खेल रहा है। उसके लिए आप बस एक गेम का कैरेक्टर हो। I know, I know you love a lot because you are a nice person, you deserve more. आपको किसी की कठपुतली नहीं बनना है। क्या आप नहीं चाहते जितना प्यार आप किसी को करते हो उतना ही प्यार आपको भी मिले? तो ये बंदा या बंदी आपके लिए सही नहीं है। इस triangle से बाहर आके देखो, बहुत खुश रहोगे। हाँ, पहले तो तकलीफ होगी ही, पर अपना इम्पोर्टेंस समझो और बाहर आ जाओ, फिर देखना कितनी इम्पोर्टेंस मिलती है। तो आई होप ये video आपके लिए हेल्पफुल रही है। कमेंट करके बताना आप इनमें से कौन से सिचुएशन में थे। जब लव बन जाए जियोमेट्री और आप फंस जाओ love triangle में, then remember you are a person, not an option. अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को, तब तक के लिए good bye and solve your love triangle.